Jai Hind everyone, welcome back to our YouTube channel Lakshya Indian Army. स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। जब उनके वरिष्ठ अधिकारी ने उन्हें अपने जलते हुए टैंक को छोड़कर निकल जाने की आदेश दिया तो उन्होंने कहा, नहीं सर, मैं अपना टैंक नहीं छोड़ूंगा, मेरी तोप अभी भी काम कर रही है और इन दुश्मनों को मैं खत्म कर दूंगा। यह शब्द Indian Army के youngest Paramvir Chakra second lieutenant Arun Khetarpal की है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे सेकंड लेफ्टिनेंट arun khetarpal के जीवन के बारे में। इनकी स्टोरी हर एक डिफेंस एस्पिरेंट्स को जोश से भर देगा डिफेंस फोर्सेस को ज्वाइन करने के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, let's begin. Arun Khetarpal का जन्म 14 अक्टूबर 1950 को पुणे महाराष्ट्र में हुआ था। वह 1971 के भारत पाक युद्ध में बसंतर की लड़ाई में वीरगति को प्राप्त हुए, जिसमें उनके असाधारण शौर्य प्रदर्शन के लिए उन्हें परमवीर चक्र प्रदान किया गया। arun khetarpal के पिता ब्रिगेडियर ML Khetrapal भारतीय सेना में सेवारत थे, जहां उनके परिवार का सैन्य सेवा का एक लंबा इतिहास है। अरुण ने नेशनल डिफेंस एकेडमी में 1967 में प्रवेश लिया था। जून 1971 में वह 17 पूना हॉर्स में अधिकारी नियुक्त हुए। 1971 के युद्ध के दौरान 17 पूना हॉर्स को भारतीय सेना के 47th infantry brigade की कमान में सौंपा गया। 47th infantry brigade के लिए निर्धारित कार्यों में से एक बसंतर नदी पर मोर्चाबंदी करना था। 15 दिसंबर तक ब्रिगेड ने अपना लक्ष्य प्राप्त कर लिया था। यद्यपि वह क्षेत्र बारूदी सुरंग से भरा पड़ा था। इंजीनियर से कुछ मदद लेकर 17 पूना हॉर्स ने बारूदी सुरंग से पटे क्षेत्र से आगे बढ़ने का निर्णय लिया। उनकी रेजिमेंट अगले दिन सुबह होने तक शस्त्रागार और पैदल सेना में संपर्क स्थापित करवाने में सफल हो गई। 16 दिसंबर को अमेरिका द्वारा निर्मित 50 टन भार वाले पैटन टैंकों से लैस पाकिस्तान की 13 लैंसर्स ने जरपाल में पूना हॉर्स की बी स्क्वाड्रन पर धुएं की आड़ लेकर हमला कर दिया। स्क्वाड्रन कमांडर ने तत्काल सहायता मंगवाने का संदेश भिजवाया। arun khetarpal, जो पूना हॉर्स की ई स्क्वाड्रन में थे, अपने सेंचुरियन टैंक दस्ते के साथ एक निकट स्थान पर तैनात थे। उनकी रेजिमेंट ने पूरी तत्परता से जवाब दिया। पहला हमला सफलतापूर्वक विफल कर दिया गया था। इसमें लेफ्टिनेंट कर्नल हनूत सिंह, उनके तेज तर्रार सेनानायक arun khetarpal और कई टैंक कमांडरों समेत हमारे टैंक दस्ते ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया। arun khetarpal ने अपने दस्ते का नेतृत्व करते हुए अपने टैंकों द्वारा शत्रु के हमले को विफल करने में सफल रहे थे और उन्होंने शत्रु की पैदल सेना और हथियारबंद दस्तों पर काबू भी पा लिया था। किंतु पाकिस्तानी सेना पुनः संगठित होने में सफल हो गए और उन्होंने फिर से हमला कर दिया। इसके पश्चात हुई टैंकों की लड़ाई में शत्रु के 10 टैंकों को ध्वस्त कर दिया गया, जिसमें से खेत्रपाल ने 4 टैंकों को नष्ट किया था। इस संघर्ष में अंत सेकंड लेफ्टिनेंट arun khetarpal को तब अपने प्राणों की आहुति देनी पड़ी जब वह शत्रु के हमले का शिकार बन गए। रेडियो पर उनकी अंतिम शब्द जो उन्होंने अपने वरिष्ठ अधिकारी को तब कहे थे जब उनके अधिकारी ने उन्हें अपने जलते हुए टैंक को छोड़कर निकल जाने का आदेश दिया था।
नहीं सर, मैं अपना टैंक नहीं छोड़ूंगा, मेरी तोप अभी भी काम कर रही है और इन कमीनों को मैं खत्म कर दूंगा। किंतु शीघ्र ही उनके टैंक पर एक और हमला हुआ जो उनके लिए प्राणघातक सिद्ध हुआ। उन्होंने पाकिस्तानी सेना को उसके इरादों में सफल होने से रोकने में अपने प्राणों की आहुति देकर एक सर्वोच्च बलिदान का उदाहरण प्रस्तुत किया। उनके अदम्य वीरता के लिए भारतीय सेना ने उन्हें मरणोपरांत परमवीर चक्र से नवाजा। उनके इस बलिदान के लिए यह देश सदा उनका ऋणी रहेगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।